चलें भाई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो टॉपिक हमारा क्या चल रहा है? याद है आपको क्या कर रहे हैं हम, क्या पढ़ रहे हैं आजकल? जी, हम पढ़ ये रहे हैं कि जब आप कोई टेक्स्ट पढ़ते हैं, किताब में से कोई सबक पढ़ते हैं, कोई कहानी पढ़ते हैं, ठीक है, या कोई रिसाला पढ़ रहे हैं, अखबार पढ़ रहे हैं, या इंटरनेट पर बैठकर आप कुछ मुताला करते हैं, तो पढ़ते वक्त चंद बातों का ख़याल रखना ज़रूरी है। अगर आप इस तरीक़े से पढ़ेंगे, इन बातों का ख़याल रखते हुए पढ़ेंगे, तो आप उस टेक्स्ट से ज़्यादा सीख पाएंगे। और अगर आप इसका ख़याल नहीं रखेंगे, बस ऐसी सरसरी पढ़ते जाएंगे ऊपर ऊपर से, तो फिर आप चीज़ें सीख नहीं पाएंगे और आपको नॉलेज नहीं मिलेगी उसमें। असल में जो टेक्स्ट कोई लिखता है, कोई कहानी लिखता है या कोई सबक लिखता है या कोई मज़मून लिखता है, तो उसने उस मज़मून में कुछ ख़यालात डाले होते हैं, वो कुछ कहना चाह रहा होता है, सही है, वो कुछ बताना चाह रहा होता है आपको। तो अगर आप उस टेक्स्ट को पढ़ते वक्त उस आदमी की बात तक नहीं पहुंच पाएँ, जान ही नहीं पाएँ कि वो क्या बताना चाह रहा था, क्या कहना चाह रहा है, तो फिर उसका लिखना भी बेकार हो गया और आपका पढ़ना भी बेकार हो गया। तो पढ़ाई ऐसे करने से हम आगे नहीं बढ़ते। हमेशा ऐसा पढ़ें कि उसके मफ़हूम तक और सही बात तक पहुँचें कि वो बात क्या कहना चाह रहा है। तो इस सिलसिले में हमने आपसे कहा था कि नौ बातें हैं जिनका ख़याल रखना आपको ज़रूरी है। पहली बात हमने पढ़ाई थी टेक्स्ट, स्ट्रक्चर ऑफ टेक्स्ट, यानी जुमले की साख्त। तो उसमें हमने बताया था कि जो जुमला होता है वो क्या बयान कर रहा होता है, क्या बोल रहा होता है आपको। कल की क्लास में हमने पढ़ाया कि जुमला बाज़ जो है वो हकीकी बयान कर रहा होता है और बाज़ जुमले में जो लफ्ज़ होते हैं वो हकीकी नहीं होते बल्कि मजाज़ी होते हैं, ठीक है। तो मजाज़ी का मतलब ये होता है कि लफ्ज़ कुछ बोलता है और उसके मायने और उसका मफ़हूम कुछ और बता रहे होते हैं। तो मजाज़ी के हमने छः जो है वो असलूब बयान किए आपके पास कल की क्लास में। आज की क्लास में हम आगे की तरफ बढ़ेंगे और पढ़ने जाएंगे कि और क्या चीज़ें हैं जिनका हमें ख़याल रखना है। तो तीसरी बात, ठीक है, जिसका हमें ख़याल रखना है अपनी स्टडी के दौरान, वो ये है कि जो आप पढ़ रहे हैं उसमें कुछ चीज़ें फैक्ट्स होंगी और कुछ चीज़ें ओपिनियन होंगी।
यानी हक़ाइक़ और राय। ठीक है? जब आप पढ़ रहे हैं टेक्स्ट को तो उस टेक्स्ट में कुछ चीज़ें तो हक़ाइक़ होंगी, फैक्ट्स होंगे, लेकिन कुछ चीज़ें राय होंगी, मुसन्निफ़ की राय। ठीक है? अब आज की दुनिया का ये एक बहुत बड़ा मसला है, ठीक है, कि जब आप कोई चीज़ पढ़ते हैं या फेसबुक के ऊपर भी मुख्तलिफ़ किस्म की पोस्ट आती हैं, वो आप पढ़ते हैं, ठीक है, तो उन पोस्ट में से पढ़ने वाले को अलग करना होता है, इसमें हक़ाइक़ क्या हैं और उसमें मुसन्निफ़ की राय क्या है। ठीक है, जैसे मिसाल के तौर पर जो हकीकत होगी, सही है, उसके लिए दलील देनी पड़ेगी, और जो राय होगी उसके लिए दलील की ज़रूरत नहीं है। क्या मायने? जो फैक्ट होता है, ठीक है, उसको प्रूफ करना ज़रूरी होता है। अच्छा, पहले तो ये कि फैक्ट क्या है और राय क्या है, ये समझ लें, सही है। मिसाल के तौर पर इस्लामाबाद Pakistan का दारुल खिलाफा है, ये पढ़ा आपने, तो ये तो फैक्ट है, सही है। Pakistan के पांच सूबे हैं, फैक्ट है। अब गिलगित बल्तिस्तान भी क्या बन रहा है, सूबा बन गया है। इसी तरीके से दुनिया की दूसरी चोटी का नाम के टू है, ये फैक्ट है। पानी 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर उबलता है, फैक्ट है। बर्फ़ ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर जमती है, फैक्ट है, हकीकत है। ठीक है। लड़के लड़कियों से ज़्यादा बदतमीज़ होते हैं, फैक्ट है या मेरी राय है? फैक्ट है। कैसे पता चला? प्रूफ है, इसका प्रूफ है, को साबित किया गया है? कैसे? क्या किसी ने बाज़ाब्ता तहकीक करके और दुनिया के जो है वो एक लाख लड़कों का मुशाहिदा किया, फिर एक लाख लड़कियों का मुशाहिदा किया और फिर उसने रिपोर्ट बनाई कि भाई मैंने तो ये देखा है कि लड़के जो है वो ज़्यादा शरीर होते हैं लड़कियों के मुकाबले में। तो अगर उसने ये दलाइल दिए हैं और प्रूफ किया है तो फिर ये फैक्ट है, और अगर प्रूफ नहीं किया तो फिर मेरी राय है। ठीक है। लड़के लड़कियों से ज़्यादा ज़हीन होते हैं, फैक्ट है या राय है? राय है, हो सकता है भाई। अगर फैक्ट कब बनेगा ये? जब इसे प्रूफ किया जाएगा, बाज़ाब्ता प्रूफ किया जाए। वो साइंसी तौर पर, कोई तजर्बाती तौर पर आदमी दिखाए कि ये देखो जो लड़कों के जिस्म से खून निकाला था, इसमें जो सेल थे, उस सेल के अंदर ये ये चीज़ें थी जिसकी वजह से वो बहुत ज़हीन हो गए। मिसाल है। और लड़कियों के जो ब्लड है उसमें जब तो तहकीक की तो पता चला कि उनके पास सोचने समझने की सलाहियत नहीं है। मिसाल है। तो फिर वो फैक्ट नहीं, फिर वो राय नहीं होगी, वो क्या हो जाएगी? वो फैक्ट हो जाए। समझ में आ रही बात आपको? तो जब आप किताब पढ़ते हैं तो किताब पढ़ने के दौरान आपको ये फ़ैसला करना होता है कि जो मैं पढ़ रहा हूँ ये फैक्ट है या ओपिनियन है, हकीकत है या राय है। हकीकत का बयान हो रहा है, सही है, जि, जिसके लिए कोई दलील है, जिसको प्रूफ किया जा सकता है, तो वो हकीकत है। और अगर उसको प्रूफ नहीं किया जा सकता, एक से ज़्यादा बात कही जा सकती है, तो फिर वो ओपिनियन हो गई, वो वो राय हो गई, वो हकीकत पर मबनी मवाद नहीं है। ये बात आपको आज की दुनिया में ये एक बहुत बड़ा मसला है। हम जो कुछ पढ़ते हैं उसे हकीकत समझते हैं, बाज़ औक़ात वो हकीकत नहीं होती, वो सिर्फ़ क्या होती है? राय होती है। फ़ेसबुक पर जितनी भी पोस्टें आप देखते हैं वो सारी की सारी हकीकत नहीं होती, राय होती हैं। उनमें से कुछ हकीकत भी होती हैं। लेकिन हमारे यहाँ गड़बड़ कब होती है? जब आप राय को क्या समझने लगे? हकीकत, और हकीकत को क्या समझने लगे? राय। फिर आप जो मुसन्निफ़ ने लिखा है, जो आपको बताना चाह रहा है, आप उसमें गड़बड़ कर गए। इसलिए मुताले के दौरान ये जानना ज़रूरी है कि जो चीज़ मैंने पढ़ी है उसका ताल्लुक़ हकीकत से है या उसका ताल्लुक़ राय से है। समझ में आ रही बात? मिसाल के तौर पर ख़बरें भी जो आती हैं, आपको पता है ख़बरें जिसे हम कहते हैं ख़बर, उसूलन तो ख़बर को हकीकत होना चाहिए, लेकिन बाज़ औक़ात ख़बर हकीकत नहीं होती, वो भी बनाई हुई होती है, किसी की राय होती है, उसे हम क्या करार दे देते हैं? ख़बर करार दे देते हैं। मिसाल के तौर पर एक ख़बर आ गई, इमरान ख़ान ने कश्मीर का सौदा कर दिया, ख़बर आ गई, फेसबुक पे भी लग गई, टीवी में भी किसी ने आके बोला भाई इमरान ख़ान ने तो कश्मीर का सौदा कर दिया। तो अब ये जो बात आपने सुनी है इसे आप हकीकत समझेंगे या राय समझेंगे? अगर आप इसको हकीकत समझेंगे तो बोलेंगे प्रूफ करें, प्रूफ करने का मतलब सौदा कैसे किया, किससे किया, किससे पैसे लिए, किसको कागजात दिए, और कश्मीर हमने तुम्हें बेच दिया, ये लिए लिए इतने पैसे ले लिए, करोड़ों रुपए आ गए, अरबों रुपए आ गए। तो अब ये अगर प्रूफ हो गया तो अब ये क्या बात हो गई? ये हकीकत हो गई, ठीक है। लेकिन अगर ये प्रूफ नहीं है तो सिर्फ ये क्या है? राय है, ओपिनियन है, ठीक है। तो हर ख़बर हकीकत पर मबनी नहीं होती, हर बयान हकीकत पर मबनी नहीं होता। पढ़ने वाले के अंदर ये सलाहियत होनी चाहिए कि वो जब कोई चीज़ पढ़े तो वो ये देखे कि जो बात उसने पढ़ी है उसका ताल्लुक़ हकीकत से है या उसका ताल्लुक़ किसी की ज़ाती राय से है। हकीकत से इख्तिलाफ़ नहीं कर सकते आप। पानी 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर उबलता है, इससे इख्तिलाफ़ नहीं कर सकते आप, दूसरी बात नहीं ला सकते आप। अंडे का रंग सफ़ेद होता है, अब इससे आप इख्तिलाफ़ नहीं कर सकते। आप, आप कर सकते हैं अगर बोलेंगे भाई क्या सारी दुनिया के अंडे देख लिया आपने? बाज़ जानवरों के अंडे ऐसे होते हैं जो काले होते हैं, मिसाल है। तो अगर आपने कहीं रिपोर्ट देख ली नेशनल ज्योग्राफिक चैनल की कि भाई जो सांप जो अंडे देता है वो तो काले काले होते हैं या ब्राउन होते हैं, तो अब आप इख्तिलाफ़ करोगे कि ये जो बात आप कह रहे हो ये आपकी राय है, हकीकत पर मबनी नहीं है। तो हकीकत से इख्तिलाफ़ नहीं किया जा सकता, राय से इख्तिलाफ़ किया जा सकता। पानी के अंदर दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन होता है, हकीकत है या राय है? हकीकत है, इससे इख्तिलाफ़ कर सकते हैं आप। दुनिया का कहीं का भी पानी ले लें, उसमें दो हाइड्रोजन होंगे और एक क्या होगा? ऑक्सीजन होगा, ठीक है। तो हकीकत से इख्तिलाफ़ नहीं होता क्योंकि उसके पीछे दलाइल होते हैं, उसके पीछे रीज़न होता है, उसके पीछे प्रूफ होती है चीज़ें, साबित शुदा चीज़ होती है, मानी जानी चीज़ होती है। लेकिन वो बात जो मानी जानी नहीं है, जो प्रूफ नहीं है, उसे हम कौन सा दर्जा देते हैं? राय का दर्जा देते हैं। अच्छा, और राय का जब दर्जा देंगे तो उसमें फिर इख्तिलाफ़ हो सकता है। जैसे मैं बोलूँ लड़कियाँ बहुत तेज़ होती हैं लड़कियों के मुकाबले में, तो अब आप क्या बोलेंगे? सर ये आपकी राय है और हमें इससे इख्तिलाफ़ है। लड़कियाँ बोलेंगी सर ये आपकी राय है, हम आपसे इत्तेफ़ाक़ करते हैं। ऐसा ही है ना? अच्छा, इत्तेफ़ाक़ जो आप मुझसे कर रहे हैं इसका मतलब ये नहीं कि मैंने हकीकत का बयान किया है, नहीं, मेरी राय है, राय से इख्तिलाफ़ भी होगा और राय से आप उसके हक हक बजानिब भी होंगे, उससे इत्तेफ़ाक़ भी करेंगे। तो जब भी आप टेक्स्ट पढ़ेंगे, कहानी पढ़ेंगे, स्टोरी पढ़ेंगे, अखबार पढ़ेंगे, फेसबुक की पोस्ट पढ़ेंगे, फेसबुक के ऊपर वीडियो देखेंगे, अभी यहाँ ये भी मसला है कि फेसबुक पर वीडियो देखेंगे तो वीडियो देखने के बाद भी आप कुछ चीज़ों को हकीकत समझेंगे कि ऐसा होता है, लेकिन हो सकता है कि ऐसा नहीं होता हो, क्योंकि हर वीडियो के अंदर हकाइक बयान नहीं हो रहे।
वीडियो बनाने वाले ने अपनी वीडियो को मसालादार बनाने के लिए अच्छा लोग ज़्यादा से ज़्यादा देखें, बनाने के लिए उसने क्या करा है? उसके अंदर हकीकत के बजाय अपनी ज़ाती राय डालना शुरू कर दी। तो उसका नतीजा क्या हुआ? आप क्या समझ गए कि हकीकत है? जैसे अक्सर मैंने देखा है तारीख़ी जो वीडियो आती हैं कि भाई चंगेज़ ख़ान के बारे में वीडियो एक किसी आदमी ने लगा दी, ठीक है? तो बारह मिनट की वीडियो है, उसको आप देखिए तो उस पर पता चलता है भाई चंगेज़ ख़ान कौन था, कहाँ पैदा हुआ, क्या था, ऐसा था, वैसा था। अच्छा जब हमने उस वीडियो को देखा, हमने चंगेज़ ख़ान को पढ़ा हुआ है, तारीख़ में मुताला किया हुआ है, जब हमने उस वीडियो को देखा तो सर पीट लिया कि हकीकत कुछ और है और ये जो आदमी बयान कर रहा है ये कुछ और बयान कर रहा है। अच्छा सब बच्चे नए जब देखते हैं तो उसी को क्या समझते हैं? हकीकत। वो चंगेज़ ख़ान को क्या समझते हैं? कोई फ़िल्म देखी थी उसने चंगेज़ ख़ान की, उस आदमी ने फ़िल्म देखी थी चंगेज़ ख़ान की कोई इंग्लिश में, तो उसी चंगेज़ ख़ान की फ़िल्म को उसने क्या करा, तो वो बना दी वीडियो कि भाई चंगेज़ ख़ान तो ये था ये था। अब जैसे आप लोग वो ड्रामा आ रहा है ना, कौन सा, अर्तुग़रुल, मिसाल है ना, अर्तुग़रुल का ड्रामा आप देखो, अब ड्रामा देख के आप क्या, फिर आप वीडियो बना दो एक कि भाई जो सल्तनत उस्मानिया के में जो उस्मान था उसके वालिद साहब ऐसे थे। अब जो आप ऐसे थे बता रहे हो वो किसकी बुनियाद पे बता रहे हो? जो आपने ड्रामे देखे <laughs> कि उसने एक लड़की से शादी की थी, उन दोनों का प्यार हुआ था <laughs> वो सब बताओगे आप, है ना? लेकिन आप दरअसल क्या बता रहे हो? आप हकीकत नहीं बयान कर रहे, आपने तारीख़ का मुताला नहीं किया, आपने किताब नहीं पढ़ी, बल्कि आपने क्या करा, एक ड्रामा जो देखा है उस ड्रामे की बुनियाद पर अपना बयान दे रहे हो। तो ऐसे ही किताब में जब आप टेक्स्ट पढ़ते हैं, क्योंकि इल्म तो आपको हर जगह से मिलता है, किताब से भी मिलता है, फेसबुक से भी मिलता है, यूट्यूब से भी मिलता है, ठीक है। तो अब ये ज़रूरी होता है पढ़ने वाले के लिए कि वो इन दो चीज़ों में फ़र्क जाने। अगर आप इन दो चीज़ों में फ़र्क नहीं जानेंगे तो आपका इल्म अजीब व गरीब चूँ चूँ का मुरब्बा हो जाएगा। हो सकता है कि किसी की राय को आप क्या समझ लें, हकीकत समझ लें। समझ में आ रही बात आपको? भाई एक आदमी को कत्ल कर दिया, किताब में लिखा हुआ है, उस आदमी को जब कत्ल किया, उसके मतलब बादशाह ने उसका सर कलम करने का हुक्म दिया। कोई जुर्म किया था उसने? उसने जब कलम सर कलम किया तो उस आदमी का सर तो कट के गिर गया नीचे। तो अब वो आदमी गया और जाके उसने क्या करा, अपना मुंडा उठाया, सर कलम है, उसने क्या करा, अपना मुंडा उठाया और उसके नरखरे में हाथ डाल के दीवार पे कुछ लिखा बहुत सारा।
पैगाम दिया कुछ। तो किसी बुज़ुर्ग का वाक़या है ये। अब किसी आदमी ने किताब में कलमबंद किया हुआ है, आप उसको पढ़ रहे हैं। आप क्या समझ रहे हैं? सच है। और हो सकता है कि सच भी हो, लेकिन हो सकता है कि सच ना हो, इस आदमी ने अपने तरफ़ से कहानी घड़ी हो। ठीक है? तो पढ़ने के दौरान आपको ये जानना ज़रूरी है कि जो चीज़ आप पढ़ रहे हैं, इनमें हकीकत क्या है और इनमें राय क्या है। हकीकत कबूल हो जाएगी क्योंकि वो प्रूव्ड होगी, साबित होगी और राय मान भी ली जाएगी और शायद उससे इख्तलाफ भी किया जाए। बाज़ औक़ात ऐसा होता है, मैं जो इख्तलाफ कोई नहीं है लेकिन मानने के लिए भी दिल तैयार नहीं है। अब जैसे ये मैंने वाक़या बताया, आप बोलोगे, सर, आपने जो वाक़या बताया, मुझे इख्तलाफ भी नहीं है इससे, लेकिन दिल मान भी नहीं रहा। अच्छा हकीकत में ऐसा नहीं होता। अगर हकीकत बताऊंगा तो आपका दिल भी मानेगा और आप कोई इख्तलाफ भी नहीं करोगे। जैसे मैं बोलूँ कि पानी सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर उबलता है, आपका दिल भी मानेगा और आप इख्तलाफ भी नहीं करोगे, क्योंकि ये क्या चीज़ है? हकीकत है, ठीक है। लेकिन जो राय होती है, बाज़ औक़ात आप उसे मान लेते हो, बाज़ औक़ात आप उससे इख्तलाफ करते हो, बाज़ औक़ात आप मान तो लेते हो, इख्तलाफ नहीं करते। बाज़ औक़ात आप ना इख्तलाफ करते हो, ना मानते हो। बोला, भाई, सही आपने बात कह दी, ना मुझे इससे इख्तलाफ है और ना मैं ये मानने के लिए तैयार हूँ। आपसे पूछेगा क्यों नहीं मानने के लिए तैयार, तो आप बोलोगे शायद मुझे पता नहीं है मैं क्यों नहीं मान रहा, लेकिन मेरा दिल दिमाग तस्लीम नहीं करता इस बात को। क्लियर हो गई बात आपको? तीसरी बात समझ में आ गई? लिख लीजिए साथ साथ। तीसरी बात में और कोई ज़ेली बातें नहीं थी आज। अब हम पढ़ने जा रहे हैं चौथी बात। साथ साथ लिखते भी जाइए ताकि मुझे रुकना ना पड़े बाद में आपके लिए। इसके बाद अगला टॉपिक है स्टोरी स्ट्रक्चर, कहानी की साख्त। अब यहाँ कहानी मैंने लिखा है, कहानी भी हो सकता है और मजमून भी हो सकता है या तहरीर भी हो सकती है, ठीक है।
तो मैं अब जो हमारा मौजू है, जिसमें आपको टेक्स्ट में मैंने अब तक महदूद रखा था, टेक्स्ट पैराग्राफ जो पढ़ रहे हैं, जो देख रहे हैं, जो सोच रहे हैं, वहाँ तक। अब हम इससे थोड़ा ऊपर आ गए। अब हम आ रहे हैं पूरी कहानी की बात, फाइनल। अब आप पैराग्राफ में नहीं है, अब आप लाइनों में नहीं है, अब आप अब आप किसकी बात कर रहे हैं? पूरी कहानी की, पूरी तहरीर की। जब पूरी तहरीर को आप देखते हैं, ठीक है, पूरा मजमून आप पढ़ते हैं, पूरी स्टोरी जब आप पढ़ते हैं, तो उस स्टोरी की साख्त होती है, उसकी कुछ बनावट होती है, वो बनावट हम स्टडी करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ से हम शुरू करेंगे। उस स्टोरी का कुछ प्लाट होगा। क्या होगा? प्लाट। प्लाट समझते हो? ठीक है, जैसे जब आप कोई कहानी सुनते हो तो कहानी वाला बाज़ाब्ता पहले जहन में उसके ख़याल होता है कि भाई मैं ऐसे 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 चलूँगा, सही है, पहले तारुफ़ कराऊँगा, फिर उसके बाद जो है वो मुसन्निफ़ के जो कैरेक्टर है उसके अंदर उसके बारे में बताऊँगा, वो कहाँ रहता है उसके बारे में बताऊँगा, फिर कोई वा वाक़या जो मुझे बताना है जिसके लिए मैं कहानी लिख रहा हूँ उसको बयान करूँगा, सही है, और फिर कहानी का एंड करूँगा। कहानी शुरू कहाँ से करूँगा, कहानी में बयानात कैसे चलेंगे, फिर कहानी के अंदर जो है वो आ, उसका पीक पॉइंट कहाँ आएगा, फिर कहानी ढलना कैसे शुरू करेगी, और फिर कहानी का इख्तिताम कैसे होगा। ये जो सारी बात होती है ये पहले से मुसन्निफ़ क्या करता है, अपने जहन में बना कर रखता है, ठीक है। इसको क्या कहते हैं? कहानी का प्लाट, ठीक है। आप जब पूरी कहानी पढ़ लेते हो तो आप कहते हो यार इसका प्लाट बड़ा टाइट था, ज़बरदस्त प्लाट था। प्लाट का मतलब इसमें जो उतार चढ़ाव आए हैं, जैसे वो लेके चला है कहानी को, वो जैसे जैसे उसने हमें आगाही दी है, वो जैसे जैसे वो क्लाइमैक्स पे लेकर आया, अभी क्लाइमैक्स भी मैं डिस्कस करूँगा, ठीक है, और फिर कैसे उसने कहानी का इख्तिताम किया है, वाह वाह वाह, ज़बरदस्त बात हो गई। तो आप बोलेंगे इस कहानी का प्लाट बहुत अच्छा था। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कहानी पढ़ रहे होते हैं आप और आपको समझ नहीं आता हम जा कहाँ रहे हैं, हो क्या रहा है इसमें, पहले आने वाली बात बाद में आ गई, बाद में आने वाली बात पहले आ गई, पता ही नहीं चला क्लाइमैक्स कहाँ था इसका, वो कहना क्या चाह रहा था, इख्तिताम भी ऐसी ठक करके हो गया, पता ही नहीं चला कैसे ख़त्म हो गई कहानी। तो आप क्या बोलोगे? प्लाट ढीला था, जो मैंने कहानी पढ़ी है, इसका प्लाट क्या था? ढीला था। प्लाट सही नहीं था। मुसन्निफ़ ने कहानी का प्लाट अच्छा नहीं बनाया। प्लाट समझ में आ गई बात? कहानी सफ़र कैसे करती है? आपका जहन उसके साथ कैसे मैच करके उतार चढ़ाव में चलता है? कभी वो खुशी का बयान करता है तो आप भी उसको देख के खुश हो जाते हैं। कभी वो गम का बयान करता है तो आपकी भी आँखें भीग जाती हैं। वो जज्बात जो दिखा रहा होता है वो आपके अंदर पैदा हो रहे होते हैं। उथल पुथल हो रहा होता है आपके साथ। इसका मतलब क्या है कि वो कहानी का जो प्लाट है वो बहुत अच्छा फिर उसने अख्ताम भी बड़े मुनासिब तरीके से किया है। ऐसा ही अख्ताम होना चाहिए था, वाह वाह, मज़ा आ गया। तो हम बोलेंगे कहानी का प्लाट बहुत अच्छा है। प्लाट समझ में आ गया? नंबर एक। नंबर दो, इंग्लिश में इसको कहते हैं सेटिंग, ठीक है? और उर्दू में आप उसको कह लें स्टेज। हालांकि स्टेज भी जो है वो इंग्लिश का ही लफ्ज़ है, लेकिन आप लोग जैसे दूल्हा स्टेज पर बैठता है और स्टेज ड्रामा होता है, उसमें डिफरेंट किस्म के सीन होते हैं, उसको आप कहते हैं सेटिंग। सेटिंग से मुराद कहानी आपको ये बताती है कि वक्त कौन सा है। कहानी आपको ये बताती है कि मौसम क्या है। कहानी आपको ये बताती है कि जहाँ बातें चल रही हैं वो कमरा है, वो पार्क है, वो किसी के घर में बैठ के बात हो रही है। यानी जो इन्वायरमेंट है कहानी के अंदर, उस इन्वायरमेंट को आप क्या कहते हैं? सेटिंग। ये बात समझ आ रही है? जैसे अभी आप कहानी पढ़ रहे हो विज़र्ड ऑफ ऑज जो आपने पढ़ा है, कावर्ड लायन, उस कहानी के अंदर आप देखो देखो वो बताता है कि एक तख्त है, उस पर उज़मा बैठती है, उसके पीछे सारे लोग खड़े होते हैं, वो एक घंटे के लिए आती है। अच्छा, वो फिर तख्त को बताते हैं, उसके दाएं और बाएं एक जगह जो है वो कावर्ड लायन है, एक जगह जो है वो हंगरी टाइगर है। सही है। अब मज़ीद बताने वाला ये बता सकता है दरबार में पर्दे लगे हुए हैं, उसका फ़र्श बड़ा चिकना है। ये जो वो बता रहा है ना इन्वायरमेंट, माहौल, जिसको पढ़कर आपके दिमाग में क्या आ रहा है? स्टेज आ रहा है, स्टेज, सीन आ रहा है, मंज़र आ रहा है। इस सब मंज़र को आप क्या कहते हैं? सेटिंग। मैं इंग्लिश में सेटिंग कहते हैं और उर्दू में मैंने उसको बयान किया है स्टेज। ये बात क्लियर हो गई? जब आप कहानी पढ़ेंगे, तहरीर पढ़ेंगे, अच्छा उसमें ये भी बयान होता है कि ये कहानी अट्ठारह सौ सत्तावन की है। अब आपका फ़ौरन दिमाग कहाँ चला जाता है? पुराने ज़माने में है। अच्छा, पुराने ज़माने में है अट्ठारह सौ सत्तावन की, और उस कहानी में वो बोले हीरो जहाज़ में बैठ के दुबई चला गया। <laughs> आप क्या बोलोगे? ये तो ड्रामा है, ये तो प्लाट ढीला हो गया। बात किसकी हो रही है? अट्ठारह सौ सत्तावन की। उस ज़माने में जहाज़ मिसालें नहीं थे।
दुबई में, दुबई का मुल्क ही नहीं था। <laughs> ठीक है, समझ में आ रही बात? तो आप बोलोगे भाई सेटिंग से आपको पता चलता है, सेटिंग से, कहानी की सेटिंग से आप जानते हो कि ये कहानी जो है मुझे किस ज़माने में रहकर सोचनी है। समझ में आ रही बात? फिर मुसन्निफ़ भी क्या करता है, उसी ज़माने में रहकर वो घोड़ा गाड़ी पे सफ़र कराएगा। ऐसा ही है, वो काफ़िलों को बयान कर रहा होगा, उसको जाते हुए रास्ते में क्या क्या दिख रही होगी, नहर दिख रही होगी, नहर हो सकती है, भेड़ बकरियां चल रही हैं, हो सकती है, सही है, लेकिन लोग मोबाइल पे फ़ोन पे बात करते हुए जा रहे हैं, ये उसको नज़र नहीं आएगा। सेटिंग समझ में आ गई बात आपको? दूसरी बात। तीसरी बात जो है वो कहलाती है कन्फ्लिक्ट। कन्फ्लिक्ट का मतलब होता है तजाद। ठीक है, कहानी में जो प्रॉब्लम्स होते हैं, मसाइल होते हैं, उसे कहते हैं कन्फ्लिक्ट। यानी जब कहानी चलती है तो कहानी में कुछ मसाइल आते हैं, कुछ उलझाव आता है, सही है। तो मतलब आप महसूस करते हैं कि ये मसला आ गया कहानी में, प्रॉब्लम आ गया कहानी में, ठीक है। तो उस प्रॉब्लम को, उस उलझाव को बातों में, डिस्कशन में, झगड़ा हो गया आपस में, हीरो हीरोइन का झगड़ा हो गया आपस में, ठीक है, या उसने उसको सख्त बात कह दी, ठीक है, और आपस में उनकी नाराज़गी हो गई। तो आप समझ जाएं अभी इस कहानी में क्या पाया जा रहा है। बोलो ये कन्फ्लिक्ट आ गया, कन्फ्लिक्ट। अम्मा कुछ कह रही हैं, अब्बा कुछ कह रहे हैं, बच्चे कुछ समझ रहे हैं, ठीक है। तो आप बोलेंगे भाई ये इसमें जो तीन कैरेक्टर थे उनके दरमियान क्या था, कन्फ्लिक्ट था, मसाइल आ रहे थे, मसाइल डिस्कस हो रहे थे। कन्फ्लिक्ट समझ में आ गया, कहानी के अंदर आपको कन्फ्लिक्ट भी मिलेगा। उसके बाद एक चीज़ जो है वो आपको समझनी है, नैरेटिव स्ट्रक्चर, इसको हम तसलसुल कह लें। चौथी चीज़ क्या होती है? तसलसुल। और उर्दू इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं? नैरेटिव स्ट्रक्चर। इसको समझाता हूँ मैं ये क्या होता है। ये ऐसे होता है, ठीक है। इसमें ये कहलाता है कहानी का उभार, ये कहलाता है क्लाइमैक्स। क्या कहलाता है? क्लाइमैक्स। और ये कहलाता है कहानी का उतराव।
ठीक है? मुसन्निफ़ जो है वो कहानी जब शुरू करता है, पहले ही पैराग्राफ में कहानी का पीक नहीं दिखाता। पीक समझ रहे हैं आप? क्लाइमैक्स का मतलब क्या होता है? वो जगह जहाँ पर जज्बात सबसे ऊपर हों, जहाँ कहानी टर्न हो रही हो, जहाँ कहानी नुक्ता उरूज पर हो। कहानी क्या हो? जैसे अब आप जो कहानी पढ़ रहे हो, इंग्लिश की कहानी की मिसाल दे रहा हूँ। क्या नाम है उसका? कावर्ड लॉइन। तो आपने देखा है कि वो कावर्ड लाइन सबसे पहले उभार कर रहा है। उभार का मतलब पहले उसने सेटिंग वेटिंग दिखाई है, सब बैठे हुए हैं, फिर वो दोनों आपस में बातें कर रहे हैं, यार ये क्या ज़िंदगी है, यहाँ तो मज़ा ही नहीं है, कोई हमसे डरता ही नहीं है। सही है, इससे बेहतर तो ये है कि हम क्या करें, जंगल में भाग जाएं। ये बयान हो रहा है, उभार शुरू हो रहा है। अच्छा, जंगल में भागें कैसे? एक काम करते हैं, पहले ऐसे ही नहीं भागते हैं, लोगों को डराते हैं। ऐसा करता हूँ कि मैं किसी को खा जाता हूँ, बोला मैं भी किसी को खा जाता हूँ। जब हम खा जाएंगे तो सब लोगों को हम पे क्या आएगा? गुस्सा, वो हमारे पीछे भागेंगे, तो हम कहाँ जाएंगे? फिर जंगल में भाग जाएंगे। वो ये सोच रहे हैं, ये उभार चल रहा है। अच्छा, जैसे जैसे आप आगे जाएंगे तो आप देखिएगा आगे एक ख़ास मुकाम आ जाएगा जहाँ क्लाइमैक्स होगा। आप बोलोगे भाई अब तो ये कहानी जो है ना अपने उरूज पर है इस वक्त। सही है, यानी शेर के सामने एक बच्चा आ गया। पढ़ा भी आप लोगों ने? नहीं पढ़ा है, नहीं पहुंचे वहाँ तक। हाँ, उसके सामने बच्चा आ गया। अब जब बच्चा आ गया है, वो रो रहा है और शेर खड़ा है, उसने क्या सोच के निकला हुआ वो कि मैंने किसी एक को खाना है। ठीक है, अब वो जंप लगाएगा, उसको खाएगा। अब ये कहानी कहाँ पहुँची हुई है? अपने क्लाइमैक्स पे पहुँची हुई है। अब यहाँ पर आपको देखना है कि कहानी कैसे टर्न होगी। इसी तरीके से एक औरत आई है, भागी हुई उसकी अम्मा बच्चे की। जब उसकी अम्मा भागी हुई आई है तो हंगरी टाइगर जो है उसने बोला अब ये मेरा शिकार है। अब वो क्या उसको खाएगा, वो उसके पीछे भागा है। तो ये जो मुकाम है जहाँ कहानी यहाँ तक पहुँच जाती है, ये कहानी का कौन सा मुकाम है? हम बोलेंगे क्लाइमैक्स है। ठीक है, अब उसके बाद कहानी कहाँ उतरना शुरू हो गया, मतलब टर्निंग पॉइंट होने के बाद अब कहानी वापस आना शुरू होगी। वापस आते आते उसका क्या हो जाएगा? इख्तिताम हो जाएगा। इख्तिताम में उसका रिज़ल्ट भी आ जाएगा। इस पूरी बात को क्या कहते हैं? नैरेटिव स्ट्रक्चर या तसलसल। तो जब आप कहानी पढ़ते हैं तो उस पूरी कहानी को आप ऐसे लेके चलते हैं कि कहानी की बुनत कैसे जा रही है, कहानी कहाँ जाएगी, क्लाइमैक्स पे जाएगी, पीक पे जाएगी, अपने नुक्ता उरूज पे जाएगी, और फिर वापस वहाँ से क्या होना शुरू हो जाएगी, नीचे की आना शुरू हो जाएगी, और आखिर में क्या निकलेगा, नतीजा।
हर तहरीर जो आप पढ़ेंगे वो इसी पैटर्न पर लिखी जाती है और आप अगर हर तहरीर में से इस पैटर्न को निकालने के काबिल हो जाएं कि ये कहानी की जो है वो प्लाट है, ये कहानी का स्टेज है, ये कहानी में कन्फ्लिक्ट पाया जा रहा है। अभी आप देखिएगा दोनों में कन्फ्लिक्ट होगा। किन दोनों में? जो हंगरी टाइगर है और जो कावर्ड लाइन है, आगे आप पढ़ने के दौरान पता चलेगा भाई इन दोनों में कन्फ्लिक्ट हो गया। वो एक बात कह रहा है, वो उसकी बात को क्रॉस कर रहा है, बोला ऐसे थोड़ी होता है। फिर वो एक बात कह रहा है, वो बोलेगा ऐसे थोड़ी होता है। तो दोनों में क्या पाया जा रहा है? कन्फ्लिक्ट पाया जा रहा है, तजाद पाया जा रहा है। और इस पूरी कहानी को जब आप पढ़ेंगे तो आपको महसूस होगा कि कहानी में मुसन्निफ़ क्या करता है, पहले कहानी को बुनत करता है, ठीक है, पीक पे लेके जाता है, फिर का एक सीन वो आता है जो बिल्कुल फाइनल होता है, जहाँ पर आप सबके जज्बात, शौक़, तजस्सुस पूरा होता है, सबकी आंखें यहाँ लगी होती हैं, अबे अब क्या होगा, आप हट नहीं सकते हैं वहाँ से। और वही दरअसल कहानी का क्या होता है, टर्निंग पॉइंट होता है। तो उसको क्या कहते हैं? क्लाइमैक्स, या उर्दू में कहेंगे नुक्ता उरूज। कहानी अपने उरूज पर है। उस वक्त आपसे मैं कहानी छीन लूँ या उस वक्त बोलूँ ज़रा एक गिलास जाके पानी लेकर आओ या सौदा ले आओ, अम्मा बोले जाओ सौदा ले आओ, और आप कहाँ खड़े हो? क्लाइमैक्स पे खड़े हो। आप अम्मा बोले भाई रहने दो <laughs> मैं इस वक्त कहानी में वहाँ खड़ा हूँ जहाँ पर कहानी का क्या मौजूद है, क्लाइमैक्स मौजूद है, जो फैसला होगा अब क्या होने वाला है। जैसे होता है ना आखिरी बॉल, आखिरी दो ओवर <laughs> वो भी क्या होते हैं, पूरे मैच का क्या होता है, क्लाइमैक्स होता है। बाज़ मैचेस में क्लाइमैक्स आते हैं, बाज़ में आते ही नहीं है, वो फुसी हो जाता है। ठीक है, तो ये चौथी बात आपको समझ में आ गई, नैरेटिव। तो ये चार चीज़ें आपके स्टोरी का स्ट्रक्चर होती है। जो भी बच्चे कहानी पढ़ें, मजमून पढ़ें, ठीक है, कोई पूरी बात किसी ने लिखी है वो पढ़ें, तो वो पढ़ने के दौरान ये देखेंगे कि कहानी के अंदर मुसन्निफ़ बुनत शुरू करता है, उसके जहन में एक प्लाट होता है, वो कन्फ्लिक्ट्स को भी बयान करता है, वो मौका और महल और माहौल इसको भी उसमें बयान कर रहा होता है, वो सेटिंग होती है उसकी। फिर वो कहानी को लेके चलता है, चलता है, चलता है, बेसिक चीज़ें बताता है और कहानी के अंदर जो है वो इसको राइजिंग एक्शन कहते हैं, राइजिंग एक्शन होता है, उभार कहानी को देता है। फिर कहानी एक जगह पे कहाँ जाती है, जहाँ टर्निंग पॉइंट होता है, जहाँ से नतीजा आपको निकलना है कहानी का, और जब वो आ जाता है तो फिर कहानी वापस अपने मुकाम पर आना शुरू होती है और एंड की तरफ बढ़ती है और आखिर के अंदर कहानी का नतीजा होता है। उतार लीजिए इसको भी साथ साथ। ठीक है, कितना टाइम हो गया? पाँच मिनट रह गए। चलें पाँच मिनट की एक टॉपिक और पढ़ लेते हैं, आ, लेकिन वो टॉपिक थोड़ा बड़ा है, चलें इसी में शामिल कर लेते हैं। पांचवी चीज़ जिसका आपको ख्याल रखना है उसे कहते हैं कैरेक्टराइजेशन।
किरदार। कहानी में किरदार होते हैं। कैरेक्टराइजेशन। ठीक है? यानी जब आप कोई कहानी पढ़ते हैं या कोई मज़मून पढ़ते हैं तो आप देखते हैं कि उसमें आ, तीन बातों का जानना ज़रूरी है। हर पैराग्राफ हर जुमले के बारे में तीन बातों का जानना ज़रूरी है। नंबर एक बोल कौन रहा है? कौन बोल रहा है? नंबर दो किससे बोल रहा है? सही है? यानी मुखातिब कौन है? ठीक है, कहने वाला कौन है? किससे बोल रहा है? दो बातें। और तीसरी बात, किसके बारे में बोल रहा है? हर पैराग्राफ में अगर आप मुताले के दौरान ये जान जाएँ कि बात कहने वाला कौन है इसमें, ठीक है, किससे बात हो रही है, किससे मुखातिब है ये, और किसके बारे में बात हो रही है, तो आप उस टेक्स्ट को बहुत अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। उसमें जो बातें हो रही हैं, जो बातें कही जा रही हैं, वो आपको पल्ले पड़ेंगी। अगर आप यही नहीं समझ पा रहे कि बोल कौन रहा है, अगर आप यही नहीं समझ पा रहे किससे बात हो रही है, अगर आप यही नहीं समझ पाएंगे कि किसके बारे में बात हो रही है। मिसाल के तौर पर इसी कहानी में जो आप पढ़ रहे हो, इसी कहानी के अंदर दोनों बातें करते करते ये बोलें, ये लोग सारे के सारे हमसे नहीं डर रहे। अब ये लोग कौन है? अवाम, पब्लिक। बोल कौन रहा है? कावर्ड लाइन। किससे बोल रहा है? हर बात में जब भी आप बात पढ़ रहे हो, जब आप नैरेटिव आ रहा हो आपके पास, तो आपको ये जानना ज़रूरी है कि ये बात करने वाला कौन है, ये बात किससे कही जा रही है और ये बात किसके बारे में कही जा रही है। इन तीन बातों को समझना, इसे आप क्या कहते हैं? कैरेक्टराइजेशन। ये बात क्लियर हो गई आपको? अच्छा, एक बात और भी समझ लीजिए, बाज़ औक़ात जो है वो मुसन्निफ़ क्या करता है, कैरेक्टर बनाता है। जैसे इस कहानी में जो आप पढ़ रहे हो इसमें कैरेक्टर बनाए हैं उसने, यानी जैसे आप पढ़ते हो आपके दिमाग में मलका भी आ जाती है, आपके दिमाग में शेर भी आ जाता है, आपके दिमाग में पब्लिक भी आ जाती है। अब आगे जब कहानी चलेगी तो बच्चा आ जाएगा रोता हुआ, तो ये कैरेक्टर हैं।
तो कैरेक्टर बोलते हुए तो आपको नज़र आएँगे कहानी में, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है जो मज़मून होता है। मज़मून का मतलब ये है कि वो कहानी नहीं है, वो फ़िक्शन नहीं है, बल्कि वो अपनी जानिब से कोई अखलाक़ी तहरीर है। तो उसके अंदर बोलने वाला सिर्फ़ एक ही होता है, वो मुसन्निफ़ होता है। सही है? इसी कहानी में भी चलते चलते आपको किसी जुमले से ये महसूस होगा कि ये जुमला मुसन्निफ़ ने बोला है। ठीक है? बेहतरीन जो रीडर होता है वो ये जान लेता है कि कहानी के अंदर कौन से जुमले ऐसे हैं जो कैरेक्टर बोल रहे हैं, जो बनाए गए थे इसमें फ़र्ज़ी, और कौन से जुमले ऐसे हैं जो कैरेक्टर नहीं बोल रहे बल्कि मुसन्निफ़ बोल रहा है। जैसे मिसाल के तौर पर कहानी शुरू होती है, बहुत पहले ज़माने की बात है, किसी गांव में एक लकड़हारा रहता था। ये कौन बोल रहा है? मुसन्निफ़ बोल रहा है। लकड़हारे का नाम राजू था, ये भी मुसन्निफ़ बोल रहा है। ठीक है। राजू की एक बूढ़ी माँ थी। एक दिन उसकी बूढ़ी माँ ने राजू से कहा। अब कौन बोल रहा है? उसकी अम्मा बोल रही हैं। अब वो इन्वर्टेड कामा में आएगा। वो जो अम्मा बोलेंगे वो किस में आएगा? इन्वर्टेड का। आए हाय, तू सारा दिन पड़ा सोता रहता है, काम काज पे क्यों नहीं जाता, मेरी बूढ़ी हड्डियां थक गई हैं काम करते करते, चलो उठ। ये वो बोल रही हैं। किस में बोलेंगे? इन्वर्टेड कामा में। सही है। अब फ़ौरन राजू ने बिस्तर पर करवट लेते हुए तेज़ आवाज़ में बोला। अब बोला, अब फिर इन्वर्टेड कामा, कौन बोल रहा है? अब राजू बोल रहा है। किससे बोल रहा है? अम्मा से बोल रहा है। ये आपको जब आप टेक्स्ट पढ़ रहे होंगे तो ये आपको जानना चाहिए कि ये किससे बोल रहा है। अच्छा, बाज़ औक़ात राजू ने सोचा, राजू ने सोचा, उसकी अम्मा ने बोला था भाई ये जो जो है ना मेरी गाय है इसको बेच दो, बेच के पैसे ले आओ। अब रास्ते में जा रहा है वो, तो राजू ने सोचा कि अगर हम गाय बेच देंगे तो हमारे पास तो दूध भी नहीं निकलेगा। अब जो राजू सोच रहा है वो किससे बोल रहा है? वो अपने आप से बोल रहा है। ऐसे ही चलते चलते बात हो रही है, अब मुसन्निफ़ मुसन्निफ़ भी बोलना शुरू करते हैं। फिर ऐसा हुआ कि उसे रास्ते में एक जादूगर मिला। ये कौन बोल रहा है? ये मुसन्निफ़ बोल रहा है। फिर ऐसा हुआ कि उसे रास्ते में एक जादूगर मिला। अब ये ना उसकी अम्मा ने बोला है, ना उसने बोला है, ना उसने सोचा है, बल्कि ये कौन बता रहा है हमें? मुसन्निफ़ बता रहा है।
फिर जादूगर ने कहा अच्छा नए नए कैरेक्टर भी बन रहे हैं। तो पढ़ने वाले के दिमाग में सारे कैरेक्टर आते जा रहे हैं, जादूगर आ रहा है, उसकी अम्मा आ रही है, ठीक है, वो खुद राजू आ रहा है, अब जादूगर भी आ गया। जादूगर ने उसको कहा कि कहाँ लेके जाते हो ये गाय, मुझे गाय की बड़ी शदीद ज़रूरत है, तुम मुझे ये गाय बेच दो। अब वो ये कह रहा है। फिर राजू ने सोचा, समझ में आ रही बात? तो जब आप कहानी पढ़ेंगे, जब आप कैरेक्टर पढ़ेंगे, तो उस कैरेक्टर के अंदर, उस कहानी के अंदर कैरेक्टराइजेशन की परफेक्ट अंडरस्टैंडिंग इंतहाई ज़रूरी है। जब तक आपको कैरेक्टराइजेशन की मुकम्मल अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी, कौन बोल रहा है, किससे बोल रहा है, किसके बारे में बोल रहा है, जब तक आप कहानी के मफ़हूम तक, उसके मुद्दा तक, उसके नतीजे तक कभी भी नहीं पहुंच पाएंगे। Is it clear? तो जो पांचवी बात जिसका ध्यान आपको रखना है कहानी पढ़ते वक्त, वो ये है कि इस कहानी में, इस तहरीर में किरदार जो है वो कौन कौन से हैं और मुसन्निफ़ अपनी बात कहाँ से डालता है। सही है? मुसन्निफ़ अपनी बातें बड़े अजीब तरीके से डालता है, बाज़ औक़ात अपनी राय भी डाल देता है। राय डाल देता है। कैसे राय डाल देता है? राय ऐसे डाल देता है, राजू देर तक सोता था, काम कुछ नहीं करता था, वो इंतहाई निकम्मा था। अब उसने क्या डाल दी? अपनी राय डाल दी। सही? ये किसने बताया आपको कि वो निकम्मा था? मुसन्निफ़ ने बता दिया आपको। लेकिन आगे जाके मुसन्निफ़ क्या करता है? मुसन्निफ़ बोलता है वो तो बहुत मेहनती था कहीं, तो आप बोलोगे कन्फ्लिक्ट है। <laughs> स्टोरी में क्या है? कन्फ्लिक्ट है। क्यों? पहले क्या बोलता था? निकम्मा है, और अब क्या बोल रहा है? <laughs> मेहनती है। ये क्या कन्फ्लिक्ट है? आप बोलेंगे स्टोरी में क्या पाया जाता है? कन्फ्लिक्ट पाया जाता है। तो कन्फ्लिक्ट कैरेक्टर के दरमियान भी आएगा, यानी माँ और बेटे की झगड़ा हो गया, लड़ाई, हम बोलेंगे इसमें कन्फ्लिक्ट हो गया दोनों कैरेक्टर में। और ऐसा भी होगा कि जो मुसन्निफ़ लिख रहा है उसके प्लाट में ही कन्फ्लिक्ट है, पहले वो कुछ बता रहा है और अब वो कुछ और बता रहा है। अच्छा, कुछ बताने और बताने के बीच में अगर उसने इस्टेब्लिश की है बात कि पहले वो निकम्मा था, ये उसने बताई, सोता रहता था, फिर उसको जो है ना रास्ते में एक जादूगर मिला, उसने उसको कहा कि भाई फ़लानी जगह पे जाओ और खेत के अंदर जो है ना एक देग सोने की दफन है, उसे खोदो और निकाल लो। तो वो जनाब जल्दी जल्दी में वापस आया, ये पूछना भूल गया कि खेत के किस जगह पे।
तो उसने क्या करा भाई, पूछना तो भूल गया था, उसने इधर खुदाई, उधर खुदाई, उधर खुदाई, इधर खुदाई खुदाई खुदाई, पूरा खेत जो है वो उसने खोद दिया, लेकिन उसको देग नहीं मिली। सही है? लेकिन खोदने के दौरान उसको ये एहसास हुआ कि यार मैं देग के लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ, अगर यही मेहनत मैं फ़सल उगाने के लिए करता, और अब तो मैंने इतनी मेहनत कर ली है, मेरी ज़मीन नरम भी हो गई है। लिहाजा उसे ख़याल आया कि वो जादूगर नहीं था, दरअसल उसने मेरी मदद की है और मुझे बताया है कि जब तक आप मेहनत नहीं करोगे, जब तक आपको ख़जाना नहीं मिलेगा। अब ये देखो मुसन्निफ़ क्या कर रहा है, मुसन्निफ़ अब ये कर रहा है कि उसके निकम्मे से मेहनती होने के बीच में पूरा वाक़या इस्टेब्लिश कर रहा है, नैरेटिव है उसका। समझ में आ रही बात आपको? और कन्फ्लिक्ट क्या था? उसने जनाब बेलचा लिया था, फावड़ा लिया था, क्लाइमेक्स क्या था उसका, और उसने खुदाई शुरू कर। जब वो खुदाई कर रहा था आप क्या सोच रहे थे? अभी मिली देख, अभी मिली देख, यही सोच रहे थे ना। लेकिन जब वो ये थक हार के बैठ गया, फिर उसको ख्याल आया, तो अब ये क्या हो रहा, कहानी वापस उतार की तरफ चलेगी। और अब कहाँ आएगा आखिरी में? नतीजा निकलेगा। नतीजा क्या है कि कोई भी ख़जाना बग़ैर मेहनत के नहीं मिलता। ये उसने नतीजा निकाल दिया। क्लियर हो गई बात आपको? तो हमने पांचवी चीज़ आपसे डिस्कस कर ली, कैरेक्टराइजेशन। ये देखिए, ये जानना बहुत ज़रूरी है। कुरान भी जब आप पढ़ते हैं तो कुरान का भी मसला यही आ जाता है। जब लोग कुरान नहीं समझते तो इसीलिए नहीं समझ पाते, वो जान नहीं पाते कि खुदा किससे बात कर रहा है, उसका मुखातिब कौन है, किन के बारे में बता रहा है, सुनने वाले कौन हैं, क्या वो हमसे कह रहा है या किसी और से कह रहा है। बाज़ औक़ात वो कह रहा होता है किसी और से और हम क्या समझ रहे हैं, हमसे कह रहा है। वो कह रहा होता है सहाबा कराम को कि जाओ जाके कत्ल करो जिन लोगों ने बदमाशी की है। हम क्या समझ रहे हैं, वो हमसे कह रहा है कि जाओ जाके कत्ल करो <laughs> जिन्होंने बदमाशी की है। अरे फंस गए। अल्लाह ताला मुखातिब किससे है? सहाबियों से। बोल किससे रहे? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि जाओ सहाबा कराम को ये हुक्म दो कि वो कत्ताल की तैयारी करें, जंग की तैयारी करें। अच्छा, हम पढ़ने वाले यही नहीं समझें कि अल्लाह ताला किसको बोल रहे हैं। हम क्या समझें, वो हमको बोल रहे हैं कि जाओ जंग की तैयारी करो, और हम क्या शुरू कर दें, जंग की तैयारी। तो आप जब तहरीर पढ़ते हैं और उसमें कैरेक्टराइजेशंस को नहीं समझ पाते कि बोलने वाला कौन है, सुनने वाला कौन है, किसके बारे में बात हो रही है, ठीक है, तो फिर आप हमेशा उस तहरीर में उलझाव का शिकार रहते हैं और कोई नतीजा नहीं निकाल पाते। तो बेहतरीन मुताले के लिए ये ज़रूरी है कि जब आप पढ़ रहे हो तो रुकें बार बार और सोचें कि बात किससे हो रही है, कौन बात कर रहा है, सही है, और किसके बारे में बात हो रही है। तीन चीज़ें जानना ज़रूरी है। और फिर जो कैरेक्टर इस्टेब्लिश हो रहे हैं उनको भी जहन में रखें।
कैरेक्टर इस्टेब्लिश क्या हो गया? अम्मा का कैरेक्टर इस्टेब्लिश हो गया। सही है जो राजू है उसका कैरेक्टर इस्टेब्लिश हो गया। कावर्ड लाइन का कैरेक्टर इस्टेब्लिश हो गया। सही है तो वो जब आप कैरेक्टर इस्टेब्लिश जहन में रखते हैं तो फिर कहानी आपके सामने खुलती है। आप कैरेक्टर ही निकाल दो जहन से। बाज़ औक़ात ऐसा होता है, एक सीन में चार कैरेक्टर होते हैं, लेकिन पूरी कहानी के अंदर वो चौथा कैरेक्टर आता ही नहीं। जैसे आप जो कहानी पढ़ रहे हो, उसमें एक उज़मा उज़मा मलका है है ना? तो जो मलका उज़मा है, वो सिर्फ़ बयान की हद तक थी वहाँ, पूरे कैरेक्टर में आगे कहानी में उसका कोई किरदार नहीं है, ना उसने बोला है। तो ऐसा होता है कि मुसन्निफ़ शुरू के अंदर स्टेज जब बना रहा होता है तो बहुत सारे कैरेक्टर दिखाता है, लेकिन जब कहानी चलती है तो कहानी सारे कैरेक्टर्स पर मबनी नहीं होती। चंद कैरेक्टर होते हैं जिस पर कहानी चल रही होती है, ठीक है? बस आज के लिए इतना काफ़ी है, हमारे पांच टॉपिक हो गए, बाकी कितने रह गए? चार। वो इंशाल्लाह हम कल की क्लास में और परसों की क्लास में कंप्लीट कर लेंगे।